और दोस्तों आप लोगों को और एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि अगर आप लोग भी malaysia आ, मतलब टूरिस्ट वीज़ा में आना चाहते हैं, देखिए अभी बहुत ही ज़्यादा जो है न्यूज निकला हुआ है कि आपको वीज़ा के बगैर जो है टूरिस्ट बहुत सारे देश में जो है इंडियन जिसके पास भी पासपोर्ट है वो जाके टूरिस्ट में घूम सकते हैं। ऐसा बहुत सारे देश हैं, malaysia एक है, इंडोनेशिया है, थाईलैंड है, बहुत सारा ऐसा जो देश है। हाय एवरीवन, मेरा यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का फिर से एक नए वीडियो के साथ और नई जानकारी के साथ स्वागत है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप लोग अगर मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आप लोगों को आज का वीडियो में मैं बताऊंगा सैलरी के बारे में। देखिए आज 9 जनवरी हो चुका है 2024 और 2024 9 जनवरी हो चुका है और जो है लगभग हर जगह में प्लांटेशन का कंपनी में जितने भी प्लांटेशन कंपनी है हर कंपनी में जो है सैलरी दे के ख़त्म हो चुका है। ठीक है, आप लोगों को बता दूं कि तीन तारीख से लेके स्टार्ट करते हैं, दो से तीन तारीख तक स्टार्ट करते हैं और दस तारीख तक जो है सैलरी प्लांटेशन कंपनी का सेक्टर का दे के समाप्त कर देते हैं। तो आप लोगों को बता दूं बहुत ही भाई लोगों का ये मन में ये था कि बहुत ही आशा था कि जनवरी महीने में जो है सैलरी बढ़ जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सभी प्लांटेशन वर्कर का जो है मन निराश हो चुका है, क्योंकि देखिए 2024 नए साल के साथ नए उमंग के साथ लोग बहुत ही ज़्यादा इंतज़ार कर रहे थे। जो जो भी malaysia में प्लांटेशन का वर्क का काम करते हैं और जो जो लोग भी इंडिया से आना चाहते हैं या तो दूसरे देश कंट्री से आना चाहते हैं, ये लोग बहुत ही ज़्यादा बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था कि 2024 के साथ साथ देखिए शायद सबका मन में एक ये था कि नहीं कब अगर जनवरी महीने में किसी का भी अगर सैलरी देता है तो अट्ठारह सौ रिंगित आना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं निकला है और ना ही कोई न्यूज़ निकला है। जितने भी हमारे कंपनी में वर्कर थे और हम लोग भी थे, मैं भी एक वर्कर हूँ, ऐसा नहीं है। तो जितने भी हम लोगों का साइड में वर्कर हैं, हम लोग जितने भी हैं, सबका अगर आप लोगों को बेसिक में जो लोग काम करते हैं वो लोगों का बात अगर बता दूं तो वो लोगों को भी अभी पंद्रह सौ ही रिंगित मिला है। छब्बीस दिन अगर आप वर्क करते हैं, काम करते हैं, ठीक है, तो आप लोगों को जो है पंद्रह सौ रिंगित ही मिलेगा सैलरी। और चार चार दिन छुट्टी रहता है, या तो संडे को या कहीं शुक्रवार को। तो आप लोगों को बता दूं, हम लोग के जिस कंपनी में रहते हैं और जिस जगह में रहते हैं, यहाँ पर शुक्रवार को छुट्टी देते हैं और शुक्रवार के दिन ही छुट्टी का यहाँ सबको अवसर मिलता है। और आप लोगों को बता दूं, बहुत ही भाई लोग कमेंट भी ज़्यादातर कर रहे हैं कि आप लोगों को एक और डाउट क्लियर कर दूं कि बहुत भाई लोग जो एक डाउट रहते हैं कि malaysia में बहुत सारा सेक्टर है, तो बहुत सारे सेक्टर में लोग आने का प्रयत्न करते हैं, बहुत ही कोशिश करते हैं, लेकिन ये आप लोग सोचते हैं कि मैं कौन सा सेक्टर में जाऊं और कौन सा सेक्टर में ज़्यादा सैलरी मिलेगा, तो आप लोगों को बता दूं गवर्नमेंट जो यहाँ का सरकार का जो एक नियम है, वो नियम आप अगर किसी भी सेक्टर में आते हैं, अगर आप कॉन्ट्रैक्शन का सेक्टर में आते हैं, एग्रीकल्चर का सेक्टर में आते हैं, या तो फिर आप जो है प्लांटेशन सेक्टर में आते हैं, सर्विस सेक्टर में आते हैं, आप लोगों को बता दूं ये चार पांच सेक्टर जो है ये ये सभी सेक्टर का जो है सरकारी गवर्नमेंट के तरफ से विदेशी जितने भी कंट्री का वर्कर्स आते हैं सभी का जो है पंद्रह सौ रिंगित आपको मिलेगा। यहाँ पर बेसिक का, अगर आप कॉन्ट्रैक्ट में काम करते हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट का बात मैं नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ बेसिक का आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ बात। तो आप लोगों को बता दूं अभी 2024 जनवरी 9 जनवरी हो चुका है और सभी को उत्साहित था कि हाँ शायद अब सैलरी बढ़ेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है दोस्तों। और आप लोगों को बता दूं कि इस प्रक्रिया से है सभी लोग अगर किसी भी सेक्टर में काम में आ रहे हैं आप लोग और आना चाहते हैं तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है कि आप लोगों का जो जितना बेसिक का सैलरी रहेगा, बेसिक का सैलरी सबका सेम रहता है। ऐसा नहीं कि आप कोई भी सेक्टर में आते हैं तो आपको अलग एजेंट बोलते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपका एजेंट अगर कुछ भी सेक्टर के बारे में बोलते हैं कि ये सेक्टर का ज़्यादा सैलरी है तो ये गलत है। और अगर आपको भी कोई भी अफवाह फैला रहे हैं कि malaysia में जो है अठारह सौ रिंगित हो चुका है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। अभी अठारह सौ रिंगित होने का अभी कोई भी चांसेस नहीं है। अभी देखिए 2024 आ चुके हैं और 2024 के साथ साथ अभी देखिए कब तक जो है ये जनवरी के लास्ट महीने तक भी पता चल सकता है, अगर कोई अगर न्यूज़ नहीं आया है। ठीक है, आप लोगों को बता दूं क्लियर, आप लोगों को एक बात बता दूं कि अभी कोई भी न्यूज़ नहीं निकल कर आए हैं और ना ही कोई ऐसा कोई ऑफिशियल जो ये हुआ है अनाउंसमेंट हुआ है कि malaysia में जितने भी वर्कर काम करते हैं, वर्क रहते हैं यहाँ पर, ये लोगों का जो है अठारह सौ रिंगित कर दिया गया है। और दोस्तों आप लोगों को और एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि अगर आप लोग भी malaysia आ, मतलब टूरिस्ट वीज़ा में आना चाहते हैं, देखिए अभी बहुत ही ज़्यादा जो है न्यूज़ निकला हुआ है कि आपको वीज़ा के बगैर जो है टूरिस्ट बहुत सारे देश में जो है इंडियन जिसके पास भी पासपोर्ट है वो जाके टूरिस्ट में घूम सकते हैं। ऐसा बहुत सारे देश है, malaysia एक है, इंडोनेशिया है, थाईलैंड है, बहुत सारा ऐसा जो देश है और बहुत ही ज़्यादा देश जो हैं इंडियन को ऑफर दिए हैं कि जिसके भी पासपोर्ट हैं वो लोग आराम से घूम सकते हैं। लेकिन malaysia का बारे में आप लोगों को बता दूं, malaysia में अगर आप लोग भी टूरिस्ट वीज़ा से आ जाते हैं और टूरिस्ट वीज़ा में अगर आप लोग आते हैं और सोचते हैं कि मैं malaysia में आके कोई भी सेक्टर में काम में लग जाऊंगा, वर्क करने लगूंगा टूरिस्ट वीज़ा में आके, तो ये आप लोगों का गलत फहमी है, क्योंकि malaysia के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप Work Visa लेके आते हैं तो Work Visa का आपको कन्वर्ट सॉरी अगर टूरिस्ट वीज़ा लेके अगर आते हैं तो Work Visa में कन्वर्ट करना नहीं होता है, नहीं होता है यार। दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि वह अगर आप लोग टूरिस्ट वीज़ा लेकर आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आपको खर्चा करना पड़ेगा, तो भी आपको छुप के रहना पड़ता है। तो आप लोग ये गलती बिल्कुल ना करें। आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग भी malaysia आते हैं तो Work Visa लेकर आइए और टूरिस्ट वीज़ा लेके मत आइए। एक भाई ने मुझे बहुत ही ज़्यादा कमेंट कर रहा था कि मुझे कॉल भी किया था, अगर वो मेरा वीडियो देख रहे हैं तो उसको भी मैं बता दूं कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अगर आप आते हैं malaysia और टूरिस्ट वीज़ा के ज़रिए आते हैं और अगर आप यहाँ पर सोचते हैं कि मैं काम में लग जाऊँगा Work Visa के बारे और Work Visa में दूसरे कंट्री में हो सकता है, शायद आप लोगों को दूसरे कंट्री के बारे में मुझे उतना पता नहीं है, लेकिन जितना भी मुझे malaysia के बारे में बहुत ज़्यादा मालूम है कि वो अगर आप टूरिस्ट वीज़ा में आते हैं तो टूरिस्ट वीज़ा में आपको Work Visa में कन्वर्ट कभी नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि ये कन्वर्ट कभी नहीं होता है। तो ये आप लोग जब भी malaysia आने का सोचे और ख्याल रखें कि जब भी आप लोग malaysia मतलब वर्क करने के लिए आएंगे तो Work Visa ही लेके आप लोग आइए, तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी आ, मतलब अच्छा बात है। अगर आप जैसे दुबई अगर जाते हैं या बहुत सारे कंट्री जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर जाके आपको क्या होता है कि आप Work Visa में जाते हैं और वर्क सॉरी टूरिस्ट वीज़ा में जाते हैं। अगर आपको वहाँ पर काम मिल जाते हैं तो आप क्या करते हैं कि वहाँ पर Work Visa में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा आपका malaysia में नियम कुछ भी नहीं है। अगर आप वर्क सॉरी इसमें आते हैं टूरिस्ट वीज़ा में, लेकिन अभी जो बहुत ही सारा न्यूज़ निकला है कि वीज़ा के बगैर भी आप टूरिस्ट कर सकते हैं। अभी जो फ़िलहाल में इंडियन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा बम्पर ऑफर निकला है, बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ मुझे देखने के लिए मिलता है। ये malaysia, इंडोनेशिया और थाईलैंड, ऐसे बहुत सारे जो देश हैं, चार पांच ऐसे कंट्रीज़ हैं जो यहाँ पर वर्कर आराम से जो है घूम सकते हैं, लेकिन वर्क के लिए नहीं है। कोई देश में नब्बे दिन के लिए है, कोई देश में तीस दिन के लिए है, सिर्फ आप टूरिस्ट के लिए जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप लोगों को बता दूं इस तरह जो है malaysia का नियम है और कानून है। अगर आप लोग भी malaysia आने के लिए सोच रहे हैं तो अठारह सौ भी रिंगित नहीं हुआ है। और अगर आप लोग का वीज़ा लेके आना चाहते हैं malaysia काम करने के लिए, कोई भी सेक्टर में, प्लांटेशन सेक्टर में हो और सर्विस सेक्टर में हो या कोई भी सेक्टर में अगर आप लोग काम करना चाहते हैं, एग्रीकल्चर का सेक्टर में भी काम करना अगर चाहते हैं तो आप लोग क्लियर और साफ़ सुथरा Work Visa लेके आइए। ऐसा नहीं आप लोग अगर दूसरा वीज़ा लेके आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। लेकिन मैं आप लोगों को बीच बीच में हर अपडेट देते रहता हूँ। मैं हर वीडियो में आप लोगों को कुछ ना कुछ अच्छा सीखने के लिए आप लोगों को मिलता है, क्योंकि मैं malaysia के मैं malaysia में हूँ और बहुत ही दिनों से अभी आ, मेरा दो साल होने जा रहा है, तो मुझे बहुत ही ज़्यादा जो है malaysia के बारे में, कंट्री के बारे में, वीज़ा के बारे में और यहाँ का वर्क का जैसे मैं अभी हूँ तो मुझे बहुत ही ज़्यादा बखूबी मालूम है। तो मैं आप लोगों को आगाह करते रहता हूँ कि कोई इस तरह आके ना फंसे। देखिए malaysia में आप लोगों को मैं बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ देता हूँ कि देखिए malaysia में जो है वर्कर जो है इमिग्रेशन वाले ज़्यादा पकड़ लेते हैं। तो अगर आप लोग इस तरह जो गलती करते हैं कि आप लोग टूरिस्ट वीज़ा लेके आते आके आप लोग वर्क का काम करने लगते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है। और अगर पकड़े जाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आपको जुर्माना भी भरना पड़ता है या तो फिर आपको जेल में भी रहना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर अभी तक आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह नई वीडियो के साथ और नई जानिए जानकारी के साथ। तो दोस्तों जय हिंद, जय Bharat, thank you all guys.